तो आज आप लोगों को मैं बताने वाला हूँ Btth के सबसे पावरफुल क्लैनों के बारे में। तो Btth के अंदर सबसे ज्यादा पावरफुल एट क्लैन है और उन्हें एंशिएंट क्लैन भी बोला जाता है। ये वाले क्लैन बहुत समय पहले बनाए गए थे और इन सभी क्लैनों को एक जेट का पीस दिया था। अगर वो सभी जेट के पीस एक क्लैन के पास पहुंच जाते हैं तो वो क्लैन और उसका लीडर इतना ज्यादा पावरफुल हो जाएगा, उसे कोई भी नहीं हरा सकता है। तो इसीलिए उन कबीलों में से बहुत से क्लैन अपने आप को इसलिए पावरफुल बनाते रहे कि वो जेट के पीस की रक्षा कर पाए और कुछ क्लैन उनसे लेने के लिए। और ये क्लैन कितने ज्यादा पावरफुल है उसका आइडिया आपको इस बात से ही लग जाएगा। जो जीमा एम्पायर उसके अंदर बहुत सारे क्लैन आते हैं, मिस्ट्री क्लाउड सेक्ट और भी बहुत सारे सेक्ट आते हैं। अगर जीमा एम्पायर से जीव क्लैन को निकाल दे, मतलब जियान के क्लैन को बाहर निकाल दे, तो एंशिएंट क्लैन में जो सबसे कमजोर क्लैन होगा तो उस क्लैन से भी एक वॉरियर आके पूरे जीमा एम्पायर को तबाह कर सकता है। तो सेम जियान के क्लैन के पास भी इतनी ज्यादा पावर है। जो जियान के परदादा के परदादा हैं, अगर वो मिस्ट्री क्लाउड सेक्ट से फाइट करते हैं तो फिर वो यूनसेन को बिना टच कर ही मार सकते हैं। तो अब चलो स्टार्ट करते हैं एंशिएंट कबीले को रैंक करना। और रैंक करेंगे हम लोग उस क्लैन के लीडर का लेवल क्या है और साथ ही उस क्लैन के अंदर कितने मेंबर है जो डाओ शेंग है। तो एट नंबर पे आता है she clan, पर इस क्लैन के अंदर कोई भी मेंबर नहीं आता है क्योंकि इस क्लैन का नामो निशान मिटा दिया गया और इस क्लैन का किसने नामो निशान मिटाया है वो आपको पता चल जाएगा आगे। और सेवन नंबर पे आता है याओ क्लैन, जो कि होता है हमारे मास्टर का क्लैन, पर इस क्लैन का भी नामो निशान मिटा दिया जाता है और इस क्लैन के साथ जो कुछ भी है उसको करने वाला कोई और नहीं है, सेम ही बंदा है। और सिक्स नंबर पे लिंग क्लैन, और इसे स्पिरिट क्लैन भी बोला जाता है, पर इस क्लैन का भी नामो निशान नहीं बचा और इस क्लैन को भी सेम बंदे ने डिस्ट्रॉय कर दिया पूरा। और जो फिफ्थ नंबर पे क्लैन है वो काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट क्लैन है और क्लैन का नाम है यान क्लैन और इसके क्लैन के लीडर का लेवल है एट स्टार डाओ शेंग और चार और डाओ शेंग इस क्लैन के अंदर। पर इससे भी इंपॉर्टेंट इस क्लैन की खासियत है ये हेवनली फ्लेम्स को बना सकता है, इसी वजह से इस क्लैन के पास सबसे ज्यादा हेवनली फ्लेम्स हैं। और Btth के अंदर हेवनली फ्लेम्स कितनी ज्यादा इंपॉर्टेंट है ये बात तो आप जानते ही हो। और फोर्थ नंबर पे आता है ली क्लैन और इस क्लैन का हेड भी डाओ शेंग के एट स्टार पर है और साथ ही चार डाओ शेंग और भी हैं और इन्हीं चार एल्डरों के अंदर एक एल्डर है जो, जो कि जीनन अकेडमी के हेडमास्टर हैं। और थर्ड नंबर पे गू क्लैन और इस क्लैन का दूसरा नाम भी है यूनर क्लैन। यूनर का नाम सुन के आप समझ ही चुके होंगे ये क्लैन किसका है। और इस क्लैन की पावर की बात करें तो इसके अंदर एक डूडी है जो कि और कोई नहीं यूनर का फादर है और इनको गॉड बनाने वाला कोई और नहीं हमारा जियान है। और इस क्लैन के अंदर काफी सारे वॉरियर भरे हैं जो डाओ शेंग पर है। अब बात करते हैं फर्स्ट और सेकंड नंबर की, तो ये थोड़ा सा कंफ्यूजिंग है पर मैंने नोवेल के साथ अपना थोड़ा सा ज्ञान मिलाया और उसके बाद मैंने डिसाइड किया कि फर्स्ट पे किसको रखें और सेकंड पे किसको रखें, क्योंकि एक क्लैन के अंदर है हाई गॉड मतलब फुल पावर वाला गॉड और डाओशेंग की वॉरियर की तो लाइन लगा रखी है, बाकी के सभी क्लैनों को मिलाकर इतने डाओशेंग नहीं है जितने इस क्लैन के पास है। पर फिर भी मैंने अपना बिग ब्रेन यूज किया और इसको मैंने सेकंड नंबर पे रखा और इसका नाम है हैन क्लैन। और जो आपने स्टार्टिंग में नाम देखे जिनका नामो निशान मिट चुका है उनको मिटाने वाला हैन क्लैन ही है। और इस क्लैन के लीडर का नाम है हैन ट्रियाडी और इसके पास सेकंड सबसे पावरफुल हेवनली फ्लेम भी है। और जिसे हेवनली फ्लेम्सों के बारे में नहीं पता कि कौन कितनी ज्यादा पावरफुल है तो मैं आपके लिए एंड स्क्रीन में वीडियो लगा दूंगा, तो आप वहां से जाकर देख सकते हो। और नंबर वन क्लैन की बात करूं तो वो है जियो क्लैन, क्योंकि उसके अंदर है फ्लेम गॉड और फिर फ्लेम गॉड की दो बीबियां हैं जो कि गॉड हैं और चार गर्लफ्रेंड भी हैं और उनमें से दो डाउशेंग हैं और एक डाउजोंग की पीक पर है। और अभी खत्म नहीं हुआ है, जो फ्लेम गॉड की बीबियां हैं जो डूडी पर है उनके बच्चे भी हैं, तो उनकी एक बच्ची है वो भी एक स्ट्रॉन्ग डाउशेंग है और इस बच्ची का जो भैया है वो भी अपनी बहन की तरह ही पावरफुल बनेगा। तो समझ रहे हो ना जियो फैमिली का एक फैमिली छोटी सी वही कितनी ज्यादा पावरफुल है। उसके बाद भी जियो फैमिली के अंदर और भी काफी ज्यादा पावरफुल बुड्ढे भरे हुए हैं जो कि डाउशेंग की स्टेज पर हैं। पर इतनी पावर होने के बाद भी हैन क्लैन को हराना जियो फैमिली की बस में नहीं था। तो उसको हराने के लिए हमारा जियान बना था एक अलायंस जिसका नाम होता है स्काई मेंशन अलायंस। और इस अलायंस के अंदर आते हैं चार एंशिएंट क्लैन। इसको बनाने के बाद जियान हैन क्लैन से फाइट करता है, फिर जाकर हैन क्लैन को हरा पाता है। तो यही थे बैटल थ्रू द हेवन के सबसे पावरफुल क्लैन। तो अगर आपको वीडियो पसंद आई तो प्लीज वीडियो को जरूर लाइक कर दें और चैनल को सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल भी ना भूलें। और साथ ही साथ इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर ले, लिंक मिल जाएगी आपको डिस्क्रिप्शन के अंदर। और अपन मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, थैंक यू।